हम लोग फिर से एक story सीखने जा रहे हैं और इस story के थ्रू हम ढेर सारी वोकैब पर डिस्कशन करेंगे, ढेर सारी वोकैब भी सीखेंगे, सेंटेंसेस भी सीखेंगे और साथ-साथ में इसके जैसे कि आप लोगों को पहले वाली story में या इसके तुरंत पहले जो आप लोगों को story अवेलेबल कराई गई थी उसमें जिस तरीके से आपको सिनोनिम्स मिले थे, सिनोनिम्स की शीट मिली थी, उसी तरीके से सिनोनिम्स की शीट इसमें भी आप लोगों को मिलेगी। सो, आप लोगों ने जिस तरीके से पहले उसको कंप्लीट किया था वैसे ही उसी तरीके से इसको भी कंप्लीट कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा और बहुत ही इंटरेस्टिंग भी story है ये। तो ये जो story है ना, ये एक डिसाइपल मतलब एक गुरु और एक शिष्य की कहानी है या गुरु और शिष्य के बारे में इसमें कहा गया है। क्या है story, ध्यान से समझिएगा, देखिएगा। वन डे, एक दिन, a guru foresaw in a flash of vision that he would die shortly and what he would be in his next life. जैसे गुरु जी थे वो बहुत ही ज्यादा तपस्वी है, बहुत ही ज्यादा कह सकते हैं कि, अ, जाने माने संत टाइप के थे। तो अब क्या हुआ कि एक दिन, वन डे, एक दिन, अ गुरु, एक गुरु, फॉर्स मीन्स पहले से ही देखते हैं या पहले से उन्होंने देख लिया या दिव्य दृष्टि के माध्यम से जान लिया, in a flash of vision, vision का मतलब स्वप्न या दृश्य, मतलब उन्होंने एक नजारा देखा या उनको अजीब सा एक सपना आया और उन्होंने देख लिया दैट की क्या देखा, ही वुड डाई, कि वह मर जाएँगे, शॉर्टली मीन्स जल्द ही। उन्होंने नजारा देखा कि वो जल्द ही मर जाएँगे, जल्दी उनकी मृत्यु हो जाएगी। एंड और व्हाट, क्या, ही वुड बी, वो होंगे, in his next life means अपने अगले जीवन में। मतलब मरना ही नहीं उन्होंने देखा कि वो अगले जीवन में, मतलब नेक्स्ट जो उनका जिंदगी होगी, नेक्स्ट जगह पे जो भी वो जन्मेंगे वो किस जीव के रूप में, किस क्रिएचर के रूप में वो जन्मेंगे, उन्होंने ये भी देख लिया। अब जाहिर सी बात पेंच उसी में था। सो, इसलिए ही कॉल्ड, उन्होंने बुलाया, his means अपने फेवरेट मीन्स पसंदीदा या प्रिय डिसाइपल में ना शिष्य को। उन्होंने किसको बुलाया, अपने पसंदीदा शिष्य को बुलाया, मतलब जो सबसे ज्यादा उनका प्रिय था। भाई अगर कोई भी काम होता है तो टीचर, हालाँकि टीचर के तो सभी प्रिय होते हैं, बट अगर कोई और मतलब कोई भी काम होता है जो बहुत ही ज्यादा जिसको, अ, कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट हो, तो टीचर को लगता है यार ये बच्चा जो है मेरे लिए सब कुछ कर सकता है, या ये मेरा जो शिष्य है मेरे लिए सब कुछ कर सकता है, तो उसी को वो काम सौंपता है। तो उसी तरीके से उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने प्रिय पसंदीदा कह सकते हैं या प्रिय कह सकते हैं डिसाइपल को बुलाया। डिसाइपल मतलब शिष्य को बुलाया। और आस्क्ड, आस्क्ड मीन्स कहा, ही मीन्स उससे, उन्होंने उसको बुलाया और कहा उससे व्हाट, कि क्या, ही वुड do, यहां पर इसका मतलब क्या है, क्या नहीं, कि क्या, ही वुड डू, क्योंकि ये कंजंक्शन का काम कर रहा है, राइट, कि ही वुड डू वह करेगा, फॉर हिज मीन्स उसके, गुरु मीन्स गुरु के लिए, इन रिटर्न मीन्स बदले में, फॉर ऑल मीन्स उन सभी चीजों के लिए, ही हैज रिसीव मीन्स जो भी उसने प्राप्त किया, मतलब जो भी उसको ज्ञान प्राप्त हुआ, जो भी उसको अच्छाइयां प्राप्त हुई हैं, जो भी उसको नॉलेज गेन हुआ है, उसने कहा कि बेटा तुम मेरे लिए क्या करोगे या क्या कर सकते हो। तो शिष्य बहुत अच्छा था, तो द डिसाइपल जो शिष्य था, सेड उसने कहा, चेले ने कहा, शिष्य ने कहा, दैट की ही वुड डू वह करेगा, वॉट एवर जो कुछ भी हिज गुरु आस्क्ड उसके गुरु कहेंगे, ही मीन्स उससे, टू डू मीन्स करने के लिए। उसने कहा ठीक है गुरुजी, जो कुछ आप कहोगे वो मैं आपके लिए करूंगा, मतलब जो आप कहोगे वो मैं आपके लिए करूंगा। Having received this promise, having received प्राप्त करके, this promise इस वायदे को, इस वायदे को जैसे ही गुरु को ये वायदा प्राप्त हुआ, मतलब गुरु जी को जैसे ही उसने गुरु जी से वायदा किया, उनकी हिम्मत बढ़ गई। गुरु सेड, गुरु ने कहा, देन तब, this what I would like you to do for me, तो मैं ये चाहता हूं कि तुम मेरे लिए ये करो। क्या करो? I have just learn, learn का मतलब सीखना यहां पे नहीं है, लर्न का तात्पर्य यहां पर है पता लगा लिया या मुझे मालूम हुआ। यहां पर इसका मतलब क्या है? मालूम हुआ, ठीक है, मतलब पता लगा लिया कि I have just learn, मैंने अभी मालूम किया है, मुझे अभी ज्ञात हुआ है या मुझे अभी इस बात का ज्ञान हुआ है, दैट कि when I die, कि जब मेरी मृत्यु होगी, मतलब गुरु ने कहा कि उनको अब अभी अभी ज्ञात हुआ है कि जब उनकी डेथ होगी, जब उनकी मृत्यु होगी, और वो कब होगी, which will be very soon, उन्होंने कहा जल्द ही उनकी मृत्यु होने वाली है। और कहते हैं I am going to reborn as a pig, I am going to, मैं होने वाला हूं। गोइंग टू का यूज आप लोगों को मैं बता चुका हूं ट्रांसलेशन में, अभी इसके पहले आप लोगों को कुछ ही समय पहले वीडियो अवेलेबल कराई गई थी, उसमें आप लोगों को गोइंग टू का यूज बताया गया था। ओके, अगर नहीं मालूम है तो प्लीज आप एक एक वीडियो अच्छे से देखा कीजिए, आपको इंग्लिश में कोई इशू नहीं रह जाएगा। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर सकते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इससे आपको कोई भी पैसा आपको चुकाने की जरूरत नहीं है, बस आपको फायदा ही मिलेगा इससे, राइट। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो सेशन अच्छा लग रहा है, वीडियो लेक्चर अच्छा लग रहा है, तो प्लीज इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जितना हो सके उतना ज्यादा से ज्यादा आप फैला दीजिएगा। Story बेसिस पे सीखिए, बहुत मजा आता है। तो देखिएगा Story में क्या टर्न आ रहा है। तो यहां तक अगर I am going to reborn as a pig, मतलब मैं, मतलब यहाँ पे आई किसके लिए आ रहा है? आई आ रहा है गुरु के लिए। तो गुरु कहते हैं कि वह जो है रिबॉर्न, री का मतलब होता है, री का मतलब होता है पुनः, ठीक है, और बॉर्न का मतलब क्या होता है? जन्म लेना। तो पुनः जन्म लेना मतलब फिर से पैदा होना, एज अ पिग मीन्स एक सुअर के रूप में। उन्होंने कहा कि उनकी जल्द ही मृत्यु होने वाली है और वह एक सुअर के रूप में जन्म लेंगे।
डू यू सी अब कहाँ जन्म लेंगे उन्होंने ये भी बताया। तो डू यू सी क्या तुमने देखा है दैट सो सो का मतलब है यहाँ पर शुकरी, ठीक है, शुकरी, ठीक है, तो जो मतलब बच्चों को जन्म देती है। ईटिंग गार्बेज, गार्बेज मीन्स कूड़ा करकट, कचड़ा, या घर का जो कहते हैं वेस्ट पदार्थ है, वेस्ट मटेरियल है, उसको जैसे कूड़ा कचड़ा जो भी है। देयर इन द बैकयार्ड, उन्होंने कहा अपने चेले से, क्या तुमने, डू यू सी, क्या तुमने देखा है दैट उस सो सूकरी को ईटिंग खाते हुए, गार्बेज मीन्स कूड़ा करकट या कचड़ा, देयर इन द बैकयार्ड मतलब पीछे, मतलब हमारे घर के पीछे या हमारे आश्रम के पीछे जो एक सूकरी है वो कूड़ा कचड़ा या जो भी चीजें सड़ी गली खाया करती, क्या तुमने उसको देखा है? I am going to reborn as the fourth piglet, right, I am going to reborn, मैं जन्म लेने जा रहा हूं एज द फोर्थ पिगलेट, चौथे बच्चे के रूप में, या चौथे जैसे सुअर, पिगलेट का मतलब था सुअर का बच्चा, उन्होंने कहा चौथे बच्चे के रूप में, ऑफ इट्स मीन्स उसके नेक्स्ट लिटर मीन्स उसके अगले या उसके अगले संतानों में मैं चौथे रूप में या चौथे संतान के रूप में मैं जन्म लेने जा रहा हूं, उन्होंने ये उसको बताया। अब क्या कहते हैं कि यू विल रिकॉग्नाइज, अब पहचानोगे कैसे भाई, उन्होंने देखो गुरु थे तो वो जानते थे कि अपने चेले को कहां पर उसको कैसे डील करना है, तो उन्होंने कहा भैया चार जो है उसकी आ, मतलब बच्चे होंगे तो चार में से गुरु तो एक ही होंगे, राइट, वो तो एक ही बच्चे के रूप में जन्म लेंगे। अब वो चेला कैसे पहचानेगा कि यही उनके पिछले जन्म के गुरु जी है, ठीक है, तो ये कैसे पहचानेगा, तो उन्होंने उसको आइडिया दिया, क्या कहते हैं, यू विल रिकॉग्नाइज, रिकॉग्नाइज का मतलब होता है पहचानना, ठीक है, पहचानना या पहचान लेना, ठीक है। मी मीन्स मुझे, बाई मार्क, मार्क का मतलब क्या होता है, निशान। ऑन माई ब्रो, ब्रो का मतलब सभी लोग जानते हैं भौं के ऊपर, मतलब उन्होंने कहा कि तुम मेरी भौं के ऊपर के निशान से मुझको पहचान जाओगे। गे क्यों? क्योंकि विल यहां पर यूज किया गया है। With one stroke of your knife, कहते हैं जैसन पहचान जाना भैया, समझ लेना क्या करना है तुम्हें, मुद्दे की बात अब हम बता रहे हैं। तो क्या कहते हैं, विद वन स्ट्रोक, स्ट्रोक का मतलब था प्रहार, ऑफ योर नाइफ मीन्स अपने चाकू के, स्लॉटर, स्लॉटर में काट कर मार डालना मतलब हत्या कर देना, इट मीन्स इसकी। उन्होंने कहा कि जैसे तुम मुझको पहचान जाना, मतलब भौं देखना, ये ये निशान होगा ऐसा, और जैसे तुम मुझे पहचान जाओ तुरंत ही अपने चाकू के एक ही प्रहार से मेरी हत्या कर देना, मतलब उस सुअर के बच्चे को क्या कर देना, किल कर देना, मतलब मार डालना, ठीक है, खत्म कर देना। I will then be release from a pig's life, और कहते हैं कि इसका फायदा क्या मुझे मिलेगा, आई विल देन, मैं तब बी रिलीज, रिलीज मतलब स्वतंत्र हो जाऊंगा, मुक्त हो जाऊंगा, ठीक है, फ्रॉम अ पिग्स लाइफ में सुअर के जीवन से। वो कहते हैं जैसे ही तुम मुझे मारोगे वैसे ही मैं एक सुअर के जीवन से स्वतंत्र हो जाऊंगा, मतलब मुझे वो कष्ट भोगने नहीं पड़ेंगे।
Will you do this for me, क्या तुम मेरे लिए ये सब करोगे? द डिसाइपल, जो शिष्य था, वॉज सैड, सैड मतलब दुखी हुआ, टू हियर मीन्स सुनकर, दिस मीन्स यह, जो शिष्य था ये बात सुनकर बड़ा दुखी हुआ। बट लेकिन भाई कोई भी शिष्य हो अपने गुरु को थोड़ा ना मार पाएगा, चाहे जिस, जिस उसमें, अ, कह सकते हैं रूप में हो, तो उसी तरीके से वो कहता है, मतलब दुखी हो गया, वह सैड दुखी हो गया। और पहला दुख तो शायद उसको ये भी होगा कि उसके गुरु उससे जल्दी जल्दी जो है दूर होने वाले थे, उनकी मृत्यु होने वाली थी। तो वो कहता है was sad to hear this, hear का मतलब सुनकर, दिस मीन्स हियर, जो शिष्य था ये सुनकर बड़ा दुखी हुआ। बट लेकिन ही एग्रीड, वह सहमत हो गया, टू डू करने के लिए, एज मीन्स जैसा कि, ही मीन्स उसने, हैड मीन्स था, प्रॉमिस्ड मीन्स वचन दिया या वायदा किया, मतलब जैसा उसने वायदा किया था या जैसा उसने वचन दिया था वैसा करने के लिए वह तैयार हो गया। ठीक है, अब क्या होता है भाई, Story और थोड़ा सा इंटरेस्टिंग मोड पे जाती है, मतलब अनइमेजिनेबल इसका एंड आपको मिलेगा, अनइमेजिनेबल, बने रहिए लास्ट तक, ठीक है, अनइमेजिनेबल एंड मिलेगा। इसीलिए कहता हूं कि Story हमें बहुत कुछ सिखाती है, मीनिंग्स भी सिखाएंगी, ठीक है, सेंटेंसेस बनाना भी हम लोग सीख जाएंगे और इंटरेस्ट भी बना रहेगा। देखिएगा, सून जल्दी, आफ्टर दिस कन्वर्सेशन, कन्वर्सेशन का मतलब होता है वार्तालाप, मतलब उनके बीच में, बीच में जो बातचीत चल रही थी उसके बाद में, the guru did die, did die, अब यहाँ पे डाइड भी यूज किया जा सकता था, बट डिड डाई का डिड डाई क्यों यूज किया गया, कि ऐसा हो ही गया। जैसे मैं जाता तो हूं, खाता तो हूं, तो गुरु जो थे उनकी मृत्यु हो ही गई है, वो मर ही गए, मतलब जैसा कह रहे थे वैसा हो गया। अभी वो था द गुरु डाइड, डाइड का मतलब क्या, मर गए, मतलब एक नॉर्मल सी बात है। डिड डाई मतलब जैसा उन्होंने कहा था वैसा ही हुआ, राइट, जैसा उन्होंने कहा था वैसा ही हुआ। And the sow did have a litter of four little pigs, और जो सो थी, जो सूकरी थी, उसके वहां चार छोटे-छोटे बच्चों का जन्म हुआ, या चार छोटे-छोटे उसने बच्चे जन्मे। The disciple sharpened his knife, भाई उसको तो अपने गुरु पर पूरा ट्रस्ट था कि गुरु जी कभी भी गलत हो ही नहीं सकते, तो उसने क्या किया, जैसा उसने वचन दिया था तो शिष्य ने शार्पेंड मीन्स धार लगाई, तेज किया, हिज नाइफ मीन्स अपना चाकू, उसने अपने चाकू पर शिष्य ने धार लगाई। क्यों लगाई? क्योंकि उसने उसको, उस बच्चे को या उस सुअर के बच्चे को मारना था, कत्ल करना था उसका। And picked out the fourth little pig, और उसने क्या किया, चौथे छोटे बच्चे को उसने उठाया या सुअर को उठाया। Which did indeed have a mark on its brow, जिसके वास्तव में, did indeed वास्तव में, have a mark means एक निशान था, on its brow means उसकी भौं पर, जिसकी भौं पर वास्तव में एक निशान बना हुआ था, जैसा कि किसने बताया था, उसके गुरु ने कहा था। Just as he was about to bring his knife, जैसे ही, जस्ट एज मीन्स ज्यों ही, जैसे मान सकते हो, इसका मतलब क्या होगा, ज्यों ही या जैसे ही, और अबाउट टू, अबाउट टू का मतलब क्या होता है? होने वाला, ठीक है, अबाउट टू का मतलब होने वाला। तो इसकी हिंदी देखिए कैसे निकलेगी। जस्ट है, जैसे ही वाज अबाउट टू, वह था अबाउट टू ब्रिंग मीन्स लाने वाला, हिज नाइफ मीन्स अपना चाकू, टू स्लिट मीन्स काटने के लिए, थ्रोट मीन्स उसके गले को, मीन्स जैसे ही वो अपने चाकू को उसके गले पर लाने वाला, मतलब उसको रगड़ने वाला था या उसको काटने वाला था, the little pig suddenly spoke, जो छोटा सा वो सुअर का बच्चा था अचानक बोल पड़ा। क्या कहा? Stop, don't kill me, stop, रुक जाओ, डोंट किल मी, मुझे मत मारो। किसने कहा? ये कहा उस सुअर के बच्चे ने। किससे कहा? उस डिसाइपल से कहा कि रुक जाओ, मुझे मत मारो। अब भाई जाहिर सी बात है कि वो बच्चा बोल रहा है, तो before the disciple could recover from the shock of hearing the little pig speak in human voice, इससे पहले द डिसाइपल जो शिष्य था कुड रिकवर, रिकवर हो सकता था फ्रॉम द शॉक मीन्स उस झटके से, उस धक्के से, ऑफ हियरिंग मीन्स सुनकर, द लिटिल मीन्स छोटे, पिग मीन्स उस सुअर को, स्पीक मीन्स बोलते हुए, इन ह्यूमन वॉइस मीन्स मनुष्य की आवाज में। मतलब इससे पहले कि वह उस सदमे से, उस धक्के से, उस झटके से बाहर आ पाता कि वो सुअर का बच्चा या वो जो छोटा सा सुअर था वो इंसान की आवाज में बोल रहा था। इट सेड, इट यहाँ पर उस पिग के लिए आया हुआ है, ठीक है। उसने कहा डोंट किल मी, मुझे मत मारो, I want to live as a pig, I want, अब उसने कहा यहाँ पर भी आई किसके लिए यूज किया गया? पिग के लिए यूज किया गया। वो कहता है कि वह एक पिग के रूप में जीना चाहता है। व्हेन आई, अब कहता है कि क्योंकि उसको याद था सब कुछ, तो कहता है व्हेन आई आस्क यू, जब मैंने तुमसे कहा था to dispatch me, dispatch me मतलब मुझे अलग करने के लिए, खत्म करने के लिए, मारने के लिए, जब मैंने तुम्हें हत्या करने के लिए कहा था, मी मेरी, आई डिड नॉट नो, मैं नहीं जानता था, व्हाट अ पिग्स लाइफ, कि पिग का जीवन कैसा होता है। इट्स ग्रेट, ये महान है, जस्ट लेट मी गो, मुझे जाने दो। और इसके बाद उस शिष्य ने उस बच्चे को छोड़ दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि पहले उन्होंने कहा और फिर जब उस, उस कह सकते योनि में या उस रूप में वो जन्मे तो उन्होंने कहा अरे यार इसमें तो बहुत मजा आ रहा है, तो तुम मुझको छोड़ ही दो, मुझको इसी में जिंदगी मस्त तरीके से जीने दो। इसी तरीके से जो इंसान जिस कैटेगरी में पहुँच जाता है उसको उसी में मजा आने लगता है, भले पल भर के लिए उसको लगे कि यार उसकी अंतरात्मा उसको बताए कि वास्तव में वो गलत है, ठीक है, मतलब उसकी अंतरात्मा भले ही उसको कहे कि वास्तव में वो गलत है, फिर भी कहता ना ना ठीक है। तो फिर जब वो कहता है ठीक है, तो वो धीरे धीरे फिर उसी चीज में रम जाता है, जिसका एग्जाम्पल यहाँ पर आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से दिया गया। तो आई होप आप लोगों को बड़ी स्टोरी समझ में आए, मतलब स्टोरी बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई होगी, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से आप लोगों ने इसको समझा होगा। अब चलिए चलते हैं सिनोनिम्स शीट की तरफ। ये रही आपकी सिनोनिम्स शीट और इसमें जो भी वर्ड्स हैं इन सभी को आपको किसमें से करना है, ये जितने भी वर्ड्स हैं इन सभी को आपको उस Story से ही निकाल के लाना है। मतलब ये जितने भी वर्ड्स हैं, I repeat, सभी Story में अवेलेबल हैं, तो उसमें से आप निकालिएगा, देखिएगा कितना आप लोगों ने सीखा, कितना आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, राइट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को बिल्कुल ऑन करना मत भूलिएगा, आपको इसी तरह के शानदार वीडियोस मिलते रहेंगे। तब तक के लिए चलते हैं, ओके।